राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं भक्तों आप सब? I hope अच्छे ही होंगे। मैं sangeetasharma bhakti bhajan riya के चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूं। तो भक्तों आज की वीडियो laddu gopal ji की हम सावन में कैसे सेवा करें। तो भक्तों laddu gopal ji को हमें आप पंचामृत से स्नान करा सकते हैं, क्योंकि डेली तो कोई पंचामृत से स्नान कराएगा नहीं। तो आप डेली कुछ अपने जब laddu gopal ji को स्नान कराएं तो डेली आप थोड़े से फूल जरूर डाल लें सावन में। और कुछ मैंने इस तरीके से आज मैं laddu gopal ji को इस तरीके से स्नान करा रही थी। मैंने जो इनका स्नान का बर्तन है उसके अंदर थोड़ा पानी डाल लिया, थोड़ा सा इत्र डाल लिया पानी में, थोड़ा सा गुलाब जल डाल दिया और laddu gopal ji को मैंने इसमें बिठा दिया। कुछ फूलों की पत्तियां भी डाल ली हैं और laddu gopal ji को हम इस पानी से स्नान कराएंगे और थोड़ी देर मैं इसके अंदर बिठाऊंगी इनको और फिर इस वाले पानी से स्नान कराऊंगी। और जो भी है मैं आपको पूरी वीडियो में दिखाऊंगी laddu gopal ji की हमें सेवा कैसे करनी है सावन के अंदर। तो पहले मैं स्नान करा देती हूँ और हमारे laddu gopal ji को काफी अच्छा लग रहा है और फूल काफी ठंडे होते हैं तो हमें फूलों के पानी से स्नान जरूर कराना चाहिए। और पानी में आप थोड़ा सा गुलाब जल जरूर डाल लें। गुलाब जल इजीली मार्केट में मिल जाता है, तो आप अगर नहीं मिलता तो आप ये खाली फूलों की पत्तियां डली हुई हैं गुलाब की, आप ऐसे भी स्नान करा सकते हैं। तो स्नान इनका हो चुका है। अब मैं इनको पोंछ लूंगी और इनको मैं तैयार कर देती हूँ, फिर आपको इनके दर्शन कराती हूँ। तो भक्तों हमारे laddu gopal ji का स्नान हो चुका है। जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि सावन में आप laddu gopal ji को पंचामृत से भी स्नान करा सकते हैं, नहीं तो आप चंदन से करा सकते हैं और चंदन से करा सकते हैं, दही से भी करा सकते हैं, कच्चे दूध से भी करा सकते हैं। तो आप इन चीज़ों से स्नान करा सकते हैं। और laddu gopal ji का डेली श्रृंगार कीजिए, हो सके तो ग्रीन कलर की ड्रेस पहनाइए। अगर ग्रीन कलर की नहीं है जो भी आपके पास है तो आप उनका डेली श्रृंगार कीजिए। मतलब कहने का मेरा यह सुंदर सुंदर उनको पोशाक पहनाइए सावन में। और सावन हरियाली होती है तो काफ़ी अच्छा लगता है चारों तरफ। आप ग्रीन कलर की ड्रेसें पहनाइए अपने laddu gopal ji को। अगर ग्रीन कलर की नहीं है तो आप कोई भी पहना सकते हैं, मगर सावन में ग्रीन कलर ज़्यादा अच्छा होता है क्योंकि हरियाली हरियाली चारों तरफ अच्छी लगती है। और laddu gopal ji के पास आप ग्रीन कलर की कुछ पत्तियां वगैरह ला सकते हैं, laddu gopal ji के मंदिर में डेकोरेशन कर सकते हैं, उनके पास कुछ चीज़ों से डेकोरेशन कर सकते हैं। और भक्तों अगर अब तक आपने ग्रीन कलर की ड्रेस नहीं बनवाई है तो आप हरियाली तीज पे laddu gopal को ग्रीन कलर की ही ड्रेस पहनाएं।
और सावन में हमें laddu gopal ji की इसी तरीके से सेवा करनी है, फूलों से सेवा करनी है, क्योंकि हमें, क्योंकि सीलन सीलन किसी थोड़ी सी आती है ना बरसात में, तो आप laddu gopal ji के पास डेली फूल जरूर अर्पित अर्पित करें और उनके पास थोड़े से पुष्प जरूर रख दें। पानी में डाल के रख सकते हैं, चाहे ऐसे भी रख सकते हैं। और हमें इत्र की सेवा भी जरूर देनी है laddu gopal ji के पास। जैसे मैंने ये इत्र रखा हुआ है यहाँ पर, तो आप इसको ऐसे करके कपड़ों पे लगा सकते हैं। एक तो स्प्रे वाला आता है, स्प्रे वाले आप जिस रूम में आपका मंदिर है वहाँ पे स्प्रे कर सकते हैं और कपड़ों पे इस तरीके से लगा सकते हैं, या फिर एक कॉटन का कॉटन ले लें, उसके अंदर आप इस तरीके से लगा के laddu gopal ji के पास रख सकते हैं, तो इसकी खुशबू काफ़ी टाइम तक रहती है। और laddu gopal ji के पास आप तुलसी भी रखें, अगर ऐसे नहीं रख सकते तो आप तुलसी पत्र जरूर रखें laddu gopal ji के पास। और सावन में laddu gopal ji को अच्छे अच्छे पकवान बना के खिलाइए। इस टाइम तो गुजिया घेवर भी आते हैं, तो आप वो ला के खिला सकते हैं laddu gopal ji को। और सीजनल फल जो होते हैं वो laddu gopal ji को भोग लगाइए। और <clears throat> भक्तों, मेरे पास कमेंट आया था कि मैम laddu gopal ji को हम सावन में या फिर सोमवार को laddu gopal ji को हम अन्न का भोग लगा सकते हैं। हाँ जी, आप laddu gopal ji को हमें फास्ट नहीं रखवाना है, laddu gopal ji को आप अन्न का भोग लगा सकते हैं। खाना सात्विक होना चाहिए और फ्रूट्स वगैरह का तो आप भोग लगा ही सकते हैं। और मीठे का आप कभी डेली आप लड्डू का लगा दे, कभी गुजिया का लगा दे, जो भी आपके पास है मीठा आप उस चीज़ का भोग लगा दें। और सावन में खीर बना सकते हैं आप। और भक्तों, सा laddu gopal ji को अगर आप झूला झुलाएंगे तो झूले में आप भोग नहीं लगाएंगे। laddu gopal ji को झूला झुलाते हुए भोग ना लगाएं। तो ये भी कमेंट आया हुआ था, तो मैंने सोचा इसी में रिप्लाई कर देती हूँ। और वैसे भी जो सावन में जो सेवा होती है इसी तरीके से होती है। अगर आप झूला झुलाएंगे तो laddu gopal ji को उसके अंदर खाना ना खिलाएं कि ये सोचें कि laddu gopal ji झूले में बैठे हैं तो इसी में भोग लगा दें, तो आपको ऐसा नहीं करना है। और laddu gopal ji को हमें सुलाना भी नहीं है झूले के अंदर, क्योंकि बाल रूप में हम सेवा करते हैं उनकी, क्योंकि बच्चे होते हैं, बच्चों को पता तो होता नहीं है, झूले वगैरह में से गिर जाए तो आपको ऐसा नहीं करना है कि laddu gopal ji को अगर हम झूला झुला रहे हैं और वो उनको हम उसी में लिटा दें, आपको ऐसा नहीं करना है। और आप सावन में laddu gopal ji को चाहे दस मिनट झुलाएं चाहे पाँच मिनट झुलाएं, आप डेली झूला जरूर झुलाएं laddu gopal ji को। अगर नहीं है तो आप ले आइए। लड झूले काफ़ी तरीके के आते हैं मार्केट में, सस्ते महंगे सभी तरीके से आते हैं। और नहीं तो आप घर में भी डाल सकते हैं laddu gopal ji के लिए झूला। आप रस्सी वगैरह जो अगर आपके यहाँ पे अरेंज हो जाए घर के अंदर वैसा ला सकते हैं, नहीं तो आप बना बनाया झूला ला सकते हैं। आप जरूर झुलाएं laddu gopal ji को।
और भक्तों, सावन में जो बारिश होएगी, laddu gopal ji को आपको बारिश में जरूर स्नान करवाना है, क्योंकि बच्चों को अच्छा लगता है बारिश में स्नान करना और हमारे laddu gopal ji को भी। तो आप सावन में laddu gopal ji को बारिश में स्नान जरूर कराएं, क्योंकि मैं तो करवाती हूँ। मैं तो वैसे भी सावन नहीं होता, मैं वैसे भी laddu gopal ji को स्नान कराती हूँ। बस सर्दी में नहीं कराती, गर्मी में तो हम करा ही सकते हैं, क्योंकि बच्चों को काफ़ी अच्छा लगता है बारिश वगैरह में स्नान करना और वैसे भी वगैरह में भी अच्छा लगता है स्नान करना। तो आप laddu gopal ji को बारिश में स्नान जरूर कराएं। तो भक्तों, यही है आज की वीडियो, laddu gopal ji की सावन में कैसे पूजा करनी है और कैसे सेवा करनी है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। तो भक्तों, मिलेंगे आपसे दूसरी वीडियो में। और भक्तों, मेरी इंस्टाग्राम पे भी आईडी है, आप मेरे को वहां जाके फॉलो कर सकते हैं। वहां पे laddu gopal ji और राधा रानी की मैं वीडियो डालती हूँ। अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और मेरे को फॉलो कर सकते हैं। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।